कभी रिकॉर्ड एसआईपी तो कभी बम्पर IPO सब्सक्रिप्शन, तो कभी record number of demat account opening. अब इस तरह की खबरें आम हो चुकी हैं। जी हां, देश का इक्विटी कल्चर बदल चुका है। इन दिनों शेयर मार्केट्स के जलवे ही जलवे हैं और इसमें बड़ी भूमिका प्राइमरी मार्केट्स की रही है। पब्लिक इशू को लेकर क्रेज अब अपने चरम पर है। पिछले कुछ समय में IPO मार्केट्स में निवेशकों की जमकर कमाई हुई, इसलिए इन दिनों हर कोई IPO में पैसा लगाने को बेताब रहता है। लेकिन समझदारी से निवेश भी जरूरी है। कभी-कभी फटाफट कमाई के चक्कर में निवेशक कारोबार, वैल्यूएशन, फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट जैसी बातों को नजरअंदाज कर जाते हैं। अगर आप भी ऐसा कर रहे हैं तो जरा ठहरिए, क्योंकि हर बड़ा IPO बड़ा बेट होगा या नहीं, यह सवाल हमेशा बना रहता है। लंबे समय से जिसका इंतजार था, वो अंग्रेजी में कहते हैं ना हाईली एंटिसिपेटेड, अब तक का सबसे बड़ा IPO. जी हां, Hyundai Motor India सामने खड़ा है और सबके जहन में I am sure बहुत सारे सवाल होंगे। भाई इस कंपनी के बारे में जानते हैं, इस कंपनी के प्रोडक्ट्स देखे हैं, पर दरअसल ये कंपनी है कैसी, इस कंपनी के फंडामेंटल्स कैसे हैं, इस कंपनी के पीयर्स के सामने ये कंपनी कैसा परफॉर्म कर रही है, माहौल कैसा है, और मेरे ख्याल से सबसे बड़ा क्वेश्चन सबके जहन में होगा, इस मेगा IPO में पैसा डालना है, सब्सक्राइब करना है या नहीं। इन्हीं सवालों के जवाब आज टटोलने की तैयारी करिए, ताकि वो मेगा IPO खुलने से पहले हम और आप अपना होमवर्क पूरा कर लें। मदद करने के लिए कंप्लीट सर्कल के मैनेजिंग पार्टनर और सीआईओ गुरमीत चड्ढा साहब और मार्केट एक्सपर्ट अमरीश बलिगा आपको आपकी स्क्रीन पे नजर आएंगे। आप दोनों का स्वागत है। और पता है, जब मैं सोच रहा था इस IPO के बारे में, मेरे जहन में बहुत सारे सवाल आ रहे थे। पता नहीं छोटे समय में कैसे हम सब कुछ समेट पाएंगे, पर कोशिश करेंगे सारी चीजें, सारे कंसर्न जो सबके जहन में है हम आंसर करें अगले आधे घंटे में। खैर, आई इस, इस कंपनी का जरा लोगो यूनिट स्क्रीन पर लेकर आइएगा। Hyundai, new thinking, new possibilities, ये सब आपने देखा होगा कभी ना कभी। हमने भी हमेशा फ्राइडे वीकेंड स्पेशल जो करते हैं ऐसे ही करते हैं। हमने भी अपना नाम बदल दिया शो का। लाइए जरा हमारे शो का नाम, यही लोगो यूनिट था, Hyundai बड़ा IPO, Bada Bet, और उस पर था एक क्वेश्चन मार्क। यही क्वेश्चन मार्क का आंसर करने की कोशिश है। अरे बदली यार, ये रहा हमारा, हमारे शो का नाम, बड़ा IPO Bada Bet. खैर, IPO की डिटेल्स क्विकली आपकी स्क्रीन पर रख देता हूं। मंगलवार से, आने वाले मंगलवार से 15 October से IPO खुलने जा रहा है सब्सक्रिप्शन के लिए। प्राइस बैंड वगैरह बाकी निटिग्रिटी सब स्क्रीन पर आ जाएंगी, उनको मैं दोहराऊंगा नहीं, ये स्क्रीन पे चलती रहेंगी आप लोगों के नोट डाउन करने के लिए। लेकिन अमरीश सर, ये नाम कैसा लगा मेरा?
आ, नाम तो क- काफी अच्छा है। I think it's apt name. पर आ, आ, जो कंपनी का नाम है उसका भी प्रोनाउंसिएशन, इंडियन प्रोनाउंसिएशन होता है hyundai और यूएस का प्रोनाउंसिएशन होता है hyundai।
है? हाँ,
तो हम लोग अभी इंडिया में हैं, तो इंडियन प्रोनाउंसिएशन यूज करेंगे, hyundai india।
हंडे, हाँ, नहीं तो फिर अपन लोग जब लिस्ट होगी तो स्टॉक ढूंढ भी नहीं पाएंगे हंडे से, तो, तो hyundai रखते हैं।
हाँ। <laughs>
लेकिन हाँ, hyundai india, ठीक है, अपन कहेंगे hyundai motor india जिसका IPO खुलने जा रहा है। चलिए अब जरा IPO के डिटेल में चर्चा। आप लोग प्लीज डायरेक्टर साहब IPO रिलेटेड सारे डिटेल, स्नैपशॉट, फाइनेंशियल वगैरह स्क्रीन पे दिखाते रहिएगा। मैं उनको अभी मेंशन नहीं करूंगा क्योंकि आपके देखने के लिए ऑलरेडी वो रेडी फॉर कंजम्पशन स्क्रीन पे ग्राफिक्स चलते रहेंगे। गुरमीत, कंप्लीट सर्कल में I am sure इस मेगा IPO से पहले आप लोगों ने स्टडी करी होगी। वैसे हम सब भी जानते हैं इस कंपनी के बारे में, इसकी ऑफरिंग्स के बारे में जानते हैं, बहुत पावरफुल ब्रांड है ये। पर ये दरअसल कंपनी है कैसी, आप लोगों को इसके फंडामेंटल्स कैसे लगे?
तो आशीष जी, बहुत सेकेंड लार्जेस्ट प्लेयर है पीवी मार्केट में। अगर आप देखिए 15% के आसपास का मार्केट शेयर है। कंपनी का जो एक हम नेट एसेट टर्नओवर देखते हैं, कितनी बार आप एसेट को यूज करते हैं, क्योंकि hyundai 3 शिफ्ट चलाता है तो 10 के आसपास है, मारुति का 8 है। और प्रीमियमाइजेशन में आ गए हैं क्योंकि 2/3 जो उनका पोर्टफोलियो है वो एसयूवीज है, क्रेटा और उनके जो कुछ की ब्रांड्स हैं जिन्होंने, तो उन्होंने वो एसयूवी का ट्रेंड अच्छा पकड़ा और उन्होंने कुछ हद तक अपनी वॉल्यूम ग्रोथ सेक्रीफाइस करी थी लोअर एंड सेडान्स पे थोड़ा सा कट डाउन करके। अगर आप ईपीएस ग्रोथ देखें पिछले 2-3 साल में तो करीबन करीबन 27-28% रही है, रेवेन्यू ग्रोथ 17-18% रही है, हालांकि वॉल्यूम ग्रोथ सिर्फ 6% है। और अब अभी अगर 9 महीने का प्रॉफिट देखेंगे तो लगभग जो है 4400 करोड़ के आसपास है। अगर आप उसको एनुअलाइज करेंगे तो 6000 करोड़ के आसपास आएगा और 1.5 लाख करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है, तो आपको ये 25-26 के मल्टीपल पे मिल रहा है, जो कि मारुति का भी करीबन 26-27 है। तो इन लाइन है, बहुत बहुत सस्ता नहीं है, बहुत महंगा नहीं है। एक जो मैं चीज देखना चाहूंगा hyundai की, जो उन्होंने जनरल मोटर्स का प्लांट लिया तालेगांव में, वहां से कितनी कैपेसिटी ऐड करेंगे। अभी आठ लाख, सवा आठ लाख यूनिट की कैपेसिटी है, तालेगांव आने के बाद ये दस लाख के आसपास यूनिट हो जाएगा। और इसे हो सकता है as an export hub use करें, क्योंकि चाइना पे उन्होंने डिपेंडेंस काफी कम कर दी है, अपने काफी प्लांट वहाँ शट किए हैं धीरे धीरे वहां से, वो थोड़ा जियोपॉलिटिकल इक्वेशन है दोनों कंट्रीज का, वो ठीक नहीं है, तो वो क्या इंडिया को एक्सपोर्ट हब बनाना चाहेंगे, तो वो एक मेरी मेरी निगाह रहेगी। ऐसा कोई ये वो IPO नहीं है कि आप अभी इन्वेस्ट करेंगे और लिस्टिंग में आपको होने को मिल भी सकता है, बट स्टेडी कंपनी है, अच्छी कंपनी है, सॉलिड फंडामेंटल्स है, तो आप लॉन्ग टर्म व्यू अगर है तो रीजनेबल एक्सपेक्टेशन है तो करिए।
मैं
और कुछ कंसर्न्स है उस पर हम चर्चा करेंगे आगे जब आपसे बात करेंगे।
हाँ, मैं कंसर्न्स पे भी चर्चा करूंगा, आप लोग के फाइनल IPO पे जब चर्चा कर लूंगा तो फाइनल कॉल भी लूंगा आप लोगों से, ताकि अब हमें तो आप जितनी भी कहानी सुना दो, आप लोग ज्ञानी लोग ये बता दो पैसा लगाना नहीं लगाना उस पर ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन अमरीश सर, IPO जैसा स्ट्रक्चर करा गया है, पूरी तरह से एक ऑफ ऑफ अ सेल है, ओएफएस है, चौदह चौदह पॉइंट दो crore shares, South Korean parent यहां पे स्टॉक बेचने आ रहा है, तो कंपनी के पास तो कोई पैसा आएगा नहीं, प्रोसीड्स आएंगे नहीं, जो कुछ है वो सीधे सीधे कोरियन पेरेंट अपना पैसा लेके चला जाएगा। तो कोई मुझसे पूछ रहा था ये वाकई इतने हाइप लायक है या नहीं है IPO?
नहीं देखिए, पहले हम लोग को देखना पड़ेगा कि कंपनी को फंड्स जरूरत है कि नहीं है।
हाँ।
आप यदि कंपनी के बुक्स में डेट देखें तो करीब 750 करोड़ का डेट है, विच इज वेरी स्मॉल. तो कंपनी का, I mean the company clearly cash generate कर रही है, तो there is no need for funds to come to the company. तो यहाँ पे पेरेंट बेच रही, तो इससे कुछ इश्यूज तो होने नहीं चाहिए। मेन uh, थिंग है, I mean fundamentals of the company, valuation of the company. Valuation भी काफी अच्छा है। I mean it like just explain, second largest है, ग्रोथ अच्छा है। एंड आई थिंक एक जो नंबर है इनका which is much better than Maruti, return on net worth. Return on net worth करीब 23.5 का है। मारुति का if I am not wrong it's closer to about 16-17, तो उससे काफी बेहतर है। पर एक ही बात है कि यहाँ पे द पेरेंट ने कुछ छोड़ा नहीं है फॉर इन्वेस्टर्स। पहले हम लोग सोच रहे थे कि 25,000 करोड़ का IPO होगा, अभी देख रहे हैं it is 27,870, closer to 28,000, तो करीब 11-12% हायर देन एक्सपेक्टेड है। तो जो टेबल पे था वो भी निकल गया है। If you are looking at the P, Maruti का भी 27 पी है, इसका भी 27 पी के आसपास ही है। तो basically there is nothing really on the table.
हम्म क्योंकि आप लोगों ने, हाँ, क्योंकि आप लोगों ने वैल्यूएशंस की बात छेड़ दी है, एक प्लेट थी मारुति और hyundai की कंपैरिजंस की, डायरेक्टर साहब वो भी स्क्रीन पर रखिएगा।
तो या
गुरमीत, मुझे याद है जब ये IPO के रनअप में एक डिबेट छिड़ा हुआ था, क्या Hyundai motor deserves a premium over Maruti? कई लोग कह रहे थे नहीं डिस्काउंट आना चाहिए, कई लोग कह रहे थे प्रीमियम आना चाहिए। जो फाइनल वैल्यूएशंस हैं एफ वाई ट्वेंटी फोर, क्योंकि प्रोस्पेक्टस में मेंशन्ड है, मैं कोई एक्स्ट्रापोलेट करके आंकड़ों पे नहीं जा रहा हूं। एफ वाई ट्वेंटी फोर के ईपीएस पे एक के करंट भाव पे, एक के upper end of the price band पे मैंने कंपैरिजंस ड्रॉ करे थे। Uh, 29.6 टाइम्स मारुति सुजुकी, Hyundai 26.2 टाइम्स पे आपको नजर आएगा। इस प्लेट को आगे बढ़ाइएगा तब वो दिखेगा। तो थोड़े से स्लाइट डिस्काउंट पे वीजा we Maruti आ रहा है, पर लॉजिकली मारुति के साइज, मारुति के स्केल, मारुति की हिंदुस्तान के मार्केट्स की पकड़ को देखते हुए इस तरह का डिस्काउंट तो वैसे लॉजिकल, अब कितना रूम छोड़ा उस पर बाद में आऊंगा, पर लॉजिकली आपके हिसाब से डिस्काउंट आना चाहिए था ना। ये एक उनतीस पे, एक छब्बीस पे इतना तो बनता था। अगर मारुति 29 टाइम्स कमांड करता है, Hyundai के हो सकता है मार्जिन प्रोफाइल बेहतर हो, लेकिन इस तरह के डिस्काउंट्स बनते हैं क्या?
नहीं, दोनों I think लगभग एट पार। इनफैक्ट मेरा ये मानना है कि मारुति का हो सकता है थोड़ा प्रीमियम वैल्यूएशन पे थोड़ा असर पड़े, क्योंकि प्योर पीवी प्ले एक ही था। टाटा मोटर्स है, एम एन एम में कमर्शियल और बाकी प्लेस भी हैं, जे एल आर है, एम एन एम में ट्रैक्टर है, सीवी का प्ले भी है, तो प्योर प्ले सिर्फ मारुति था और 20 साल बाद एक IPO आया है। तो थोड़ा सा मुझे लगता है मारुति के Hyundai का वैल्यूएशन बढ़ने से ज्यादा हो सकता है मारुति के वैल्यूएशन में थोड़ा सा असर पड़े। और Hyundai अगर आप रिटर्न रेशियोज देखेंगे तो थोड़े से बेटर है। नेट वर्किंग कैपिटल, जो नेट वर्किंग कैपिटल है वो नेगेटिव है। अ, अगर आप आर ओ सी देखेंगे तो मारुति से बेटर है। ये 2 महीने का क्रेडिट लेते हैं, लेकिन जो डीलर क्रेडिट है वो कम है, तो नेगेटिव वर्किंग साइकिल है। तो जिस, जिस तरह IT और एफएमसीजी कंपनी का होता है वैसा है, बहुत हाई आरओसी बिजनेस है। और आप कैपेक्स देखेंगे तो बहुत ज्यादा कैपेक्स नहीं किया है Hyundai ने पिछले 3-4 साल में। इनका जो स्मार्ट फैक्ट्री मॉडल है उससे इनके पास एबिलिटी है डिफरेंट मॉडल्स और उसके डिफरेंट वर्जन्स कल आउट करने की। और जैसा मैंने बोला, इनका जो एसयूवी शेयर है वो मारुति से ज्यादा है। इन्होंने सेडान का शेयर कम किया है कॉन्शियसली, और सारे पावर ट्रेन में प्रेजेंट है। आप देखिए अभी डीजल वेरिएंट आ रहे हैं इनके, सॉरी सीएनजी वेरिएंट आ रहे हैं, क्रेटा का ईवी पोर्टफोलियो आ रहा है। अभी इनके पास 2 ईवी हैं, एक कॉना है, एक आयोनिक्स है। तो इसके बीच में आई थिंक क्रेटा का आएगा, एक, एक 20 लाख वाले प्राइस बैंड में है, एक 40-44 लाख पे है। आई थिंक क्रेटा शायद सब कुछ बीच में होगी, हाइब्रिड में है, आईसी इंजन में है, तो पूरे पावर ट्रेन को कवर करते हैं। जबकि मारुति का ईवी में प्रेजेंस अभी इतनी ज्यादा नहीं है। मारुति सीएनजी, हाइब्रिड और, और पेट्रोल में ज्यादा है। तो मेरे हिसाब से रिटर्न रेशियो को देख के, स्मार्ट वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट को लेके वैल्यूएशन एट पार होना चाहिए या मे बी थोड़ा सा प्रीमियम भी होना चाहिए, कम नहीं होना चाहिए।
हम्म, हाँ, ये बात सच है। इसने बढ़िया स्ट्रैटेजिक शिफ्ट करा था एसयूवीज की तरफ, तो अब तो मेजॉरिटी पोर्टफोलियो अब इसका कमाई जो होती है एसयूवीज से आती है, और अक्रॉस पावर ट्रेन्स, चाहे वो आइस इंजन्स हो यानी कि इंटरनल कंबशन हो, हाइब्रिड हो, सीएनजी हो, ईवी हो, सब में बढ़िया प्रेजेंस इस समय Hyundai Motors की।
दो की कंसर्न्स हैं। एक बार बार रह के जो आती है वो किया कॉन्फ्लिक्ट की। भाई Hyundai का एसोसिएशन है किया मोटर्स के साथ, दोनों रिलेटेड हैं, पर हां सेम कंपनी नहीं है, ध्यान रखिएगा। Hyundai Motors company 34% किया मोटर्स का ओन करती है। किया मोटर्स Hyundai की कई सारी सब्सिडरीज में स्टेक रखती है। दोनों प्लेटफॉर्म्स शेयर करते हैं, पावर ट्रेन्स शेयर करते हैं। तो हालांकि ऑपरेशंस गुरमीत इंडिपेंडेंट हैं, पर ऑलमोस्ट सिमिलर लाइनअप्स हैं दोनों कंपनीज के। तो एक सवाल उठ रहा था कि कहीं वॉल्यूम कैनिबलाइजेशन तो नहीं होगा बिटवीन द टू ब्रांड्स, जिसका खामियाजा हम एज एन इन्वेस्टर भुगते हैं। आपका क्या व्यू है?
नहीं नहीं, बिल्कुल हो सकता है। और अगर आप उनके टॉप टेन सप्लायर्स देखेंगे, उनका शेयर जो है वो काफी बड़ा है। उस टॉप टेन में भी थर्टी थ्री परसेंट उनके इंटरनल सप्लायर्स हैं, जैसे Hyundai Mobis है, किया है। तो एक ये हमेशा कंसर्न रहा है कोरियन मैन्युफैक्चरर्स को लेके कि जो रिलेटेड पार्टी, हालांकि मैं रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन सही वर्ड नहीं है, बट जो इंटरनल उनके ट्रांजैक्शंस हैं उसका रेशियो ज्यादा है। इनफैक्ट आप देखेंगे कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड एक हम मेट्रिक यूज करते हैं गाड़ी में कि कितनी चीजें आप इंपोर्ट कर रहे हैं, तो ये Hyundai ने धीरे धीरे कम किया है, पर अभी भी ट्वेंटी परसेंट है। तो वो डिपेंडेंसी, वो थोड़ा सा लोकलाइजेशन मार्केट देखना चाहेगा लोकल पार्टनर्स के साथ। दूसरा जो एक तो आपने बात बोली, बिल्कुल कैनिबलाइजेशन होगा। किया के कई सारे ब्रांड्स, हालांकि थोड़ा सा किया लोअर एंड पे आता है, बट ये उतना डिफरेंशिएशन नहीं है जैसा लेक्सस या टोयोटा में होता है। तो कुछ कुछ थोड़ा बहुत कुछ प्रोडक्ट्स में वो वॉल्यूम जो है कैनिबलाइज बिल्कुल होगी। किया भी काफी अच्छा कर रहा है, तो वो एक हमें निगाह रखनी पड़ेगी। और तीसरी सबसे बड़ी बात, Hyundai ने सारा डिविडेंड ले लिया IPO के पहले, सत्रह अठारह हजार करोड़ का डिविडेंड ले लिया है, और तो बैलेंस शीट में कुछ कैश है ही, बेसिकली सारा ओएफएस है। और रॉयल्टी को लेके एक, एक जो कंसर्न मारुति में भी रहा है, ये भी साढ़े तीन परसेंट की लॉन्ग टर्म बात कर रहे हैं, तो इन लाइन विद मारुति आ जाएंगे, पहले पौने तीन, तीन परसेंट था। तो ये जो रॉयल्टी है ये, ये कभी भी अगर इसमें कुछ चेंजेस होंगे तो ये ऑपरेटिंग मार्जिन को, प्रॉफिट्स को डेंट कर सकते हैं। तो ये दो तीन फैक्टर्स जो है ये थोड़े से नेगेटिव और इस पर निगाह रखनी पड़ेगी।
हाँ, इस पे खैर हमने जब प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी IPO पे तो CNBC Awaaz ने चर्चा करी थी मैनेजमेंट के साथ, तो ये कंसर्न हमने उठाया था। तब वो कह रहे थे एटलीस्ट अभी तो हमें ऐसा कुछ रॉयल्टी में बदलाव नजर नहीं आ रहा। अब सही बात है, पाँच पाँच साल के बाद रिव्यू होते हैं तो रॉयल्टी एक हमेशा ओवरहैंग रहता है जब फॉरेन पेरेंट होता है। तो दूसरा बड़ा कंसर्न अम्बरीश, वो जो एक IPO नोट आया था उसके बाद बड़ी चर्चा हुई थी, भाई Hyundai Motor India Hyundai के ग्लोबल रेवेन्यूज का साढ़े छह परसेंट कंट्रीब्यूट करता है, उसकी ग्लोबल प्रॉफिटेबिलिटी का आठ परसेंट कंट्रीब्यूट करता है, और अपर बैंड पे जब ये लिस्टिंग हो रही होगी मान लें, तो ग्लोबल पेरेंट की जो कुल मार्केट कैपिटलाइजेशन है उसका बयालीस परसेंट तो हमारा Hyundai Motor India कंट्रीब्यूट कर रहा होगा।
हाँ।
तो एक सवाल सबके जहन में था कहीं हमको ज्यादा निचोड़ तो नहीं रहे लोग।
नहीं, ये ये सवाल इसीलिए आ रहा है क्योंकि देखिए, I mean you see the PE across the globe, even जो hyundai का जो ग्लोबल कंपनी का पी है, if I am not wrong it is close to about five.
हाँ। हाँ।
Toyota का सेवन है, मर्सिडीज बेंज का फाइव है, Ford Motor is the highest eleven है, और बाकी सब सिंगल डिजिट में है। अगेंस्ट दैट हम लोग का मारुति ट्वेंटी सेवन पे है और hyundai का भी जो आ रहा है it is closer to twenty seven. तो ये काफ़ी बड़ा प्रीमियम पे कोट करता है, इसीलिए if you compare with the parent it is I mean decently high PE. तो ये तो क्लियरली कंसर्न रहेगा वेदर इंडियन कंपनीज का जो पी है uh, इतना प्रीमियम है, whether it will sustain in the longer run, क्योंकि इनको अभी ये हाई पी मिल रहा है क्योंकि हम लोग ने जो जिस हिसाब से ग्रोथ देखा है लास्ट चार पाँच साल में स्पेशली, इस इसी के कारण हम लोग को इस टाइप का पी मिल रहा है। बट the same time हम लोग को याद रखना पड़ेगा कि in the last I mean four to five months काफ़ी स्लो डाउन देखा है, काफ़ी इन्वेंट्री बिल्डअप हुआ है system. Like as of now मुझे लगता है कि इट्स करीब एटी फाइव डेज का इन्वेंट्री है, सेवेंटी थाउजेंड एटी थाउजेंड क्रोर्स का इन्वेंट्री पड़ा हुआ है। I think this will be a concern for the auto sector overall, और इसका भी इफेक्ट आएगा क्लियरली hyundai और मारुति पे, स्पेशली यदि नेक्स्ट दो तीन महीने में जो अपना फेस्टिव सीजन है, in like in the next two three months यदि इन्वेंट्री क्लीन अप होता नहीं है, then I think overall auto sector पे प्रेशर आएगा।
हाँ। हाँ, कई लोग वो टाइमिंग को लेकर सवाल उठा रहे थे, सेल्स ठंडी पड़ रही हैं, मार्केट प्लेस में तगड़ी डिस्काउंटिंग्स हैं, इन्वेंट्री पाइल अप हो रही है। खैर ये फेज है, आई एम श्योर इससे उभरेगा ये यहाँ का ऑटो सेक्टर भी। पर आ, मेगा IPO है, सत्ताईस अट्ठाईस हजार करोड़ रुपए का। गुरमीत, एपेटाइट कैसी रहेगी, आप कैसा मानते हो, रिस्पॉन्स कैसा रहेगा? एक बट ऑब्वियस हो सकता है कि शायद ही ऐसा कोई फंड मैनेजर हो जो इस तरह का रिस्क ले, इस तरह की दिग्गज कंपनी में एक्सपोजर ना ले, तो ये कंपल्शन हो जाएगा आप जैसे फंड मैनेजर्स के लिए, क्या रखना है पोर्टफोलियो में?
नहीं आशीष, मैं नहीं मानता कि कोई भी कंपल्जन है कि आपको, आपको रखना है कि बिकॉज कि बड़ा IPO है, और बड़ा IPO का ट्रैक रिकॉर्ड हिंदुस्तान में बहुत अच्छा नहीं है। <laughs> जब भी कोई बड़ा IPO आया है मार्केट का हुआ है।
एक काम करता हूं मैं, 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 ये आपने बहुत सी बात छेड़ी डॉक्टर साहब, वो ग्राफिक प्लेट बनाई थी ना अपन ने अब तक के टॉप फाइव मेगा आईपीओ, जिसमें सबसे ऊपर hyundai motor India का IPO, ना ना पहली प्लेट से शुरू करिए, सत्ताईस अट्ठाईस हजार करोड़ रुपए का अब तक का सबसे बड़ा IPO. गुरमीत, आपने जो बात छेड़ी थी, एलआईसी ने अपने को लिस्टिंग से तगड़ा डिसअपॉइंट करा था, वो तो सालों बाद जाके इशू प्राइस के ऊपर आया। पेटीएम तीसरा सबसे बड़ा IPO, अगर तो ये सक्सेसफुल हो गया तो तीसरा सबसे बड़ा पेटीएम होगा। तगड़ा डिसअपॉइंट करा था, कभी भाव नहीं दिखाए थे जिस भाव पे IPO लेकर आए थे। कोल इंडिया सालों परेशान करा, उसके बाद फाइनली जब मूड मॉल बदला तो चला। जीआईसी रे डिसअपॉइंटमेंट रहा, इस लिस्ट को आगे बढ़ाता तो और भी ऐसे ऐसे नाम आते। गुरमीत, ये बात सही है, एक तो आप कह रहे हो कंपल्शन नहीं है, और मेगा IPO हम सबके जहन में है, ट्रैक रिकॉर्ड हमेशा खराब रहा है, तो थोड़ा सा डर लग रहा है, इसलिए मैंने पूछा रिस्पॉन्स कैसा आप लोग एंटिसिपेट कर रहे हो।
मैंने जैसे बोला कि रीजनेबल एक्सपेक्टेशंस के साथ जाएंगे, ये इसको कंपेयर करना नहीं होगा सबसे, क्योंकि ऑटो का पहला IPO है 20 साल में। इनफैक्ट मैं और पीछे जाऊंगा तो रिलायंस पावर का भी IPO आया था 10,000 करोड़ का 2007 में।
मैं, मैं, मैं नाम नहीं लिया, पांच ही लिखे थे, नहीं तो सब नाम में आते, सही कह रहे हो आप। अच्छा, 20 साल में ऑटो का पहला लास्ट मारुति का था ना?
<laughs> तो मारुति का, मारुति का था।
हाँ
और जैसा मैंने बोला काफी प्रॉफिटेबल कंपनी है, बहुत स्ट्रेच Valuation नहीं है। पेटीएम न्यू एज कंपनी थी, प्रॉफिट नहीं था।
हम्म
कोल इंडिया उस टाइम पे न्यू एनर्जी को ज्यादा मिल रहा था, तो कंपेयर करना सही नहीं है। बट जैसा कि अमरीश जी ने बोला कि ग्लोबल के और कोरियन मेकर्स के साथ ये रहा है, उनको Valuation मल्टीपल कम मिलता है, क्योंकि जो इंटरनल रिलेटेड पार्टी डिपेंडेंस होती है वो ज्यादा होती है, रॉयल्टी पेमेंट्स होती है, और इन जनरल वो डिविडेंड नहीं देते। तो जब डिविडेंड नहीं देते हैं तो थोड़ा सा और कैश फ्लो पूरा खुद इंटरनली यूज करते हैं, तो वही थोड़ा सा कंसर्न रहता है।
हाँ।
तो मेरे हिसाब से
अच्छा अमरीश सर, हाँ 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 प्लीज बोलिए गुरमीत।
या मेरे हाँ, मेरे हिसाब से रीजनेबल एक्सपेक्टेशन रखना चाहिए। ये कोई डैमेज नहीं करेगा मार्केट को, क्योंकि प्रॉफिटेबल कंपनी है, नंबर 2 ऑटो मेकर है, बट बहुत अनड्यू एक्सपेक्टेशन लेके, ग्रे मार्केट प्रीमियम लेके इस हिसाब से पैसा मत इन्वेस्ट करें।
हाँ ना, हाँ उसको तो मत ही देखिए, फिजल आउट भी हो गया बीच में काफी प्रीमियम। खैर उसकी चर्चा ही नहीं करेंगे हम लोग यहाँ पे। अमरीश सर, टाइमिंग जो गुरमीत जिसकी बात छेड़ भी रहे थे, अट्ठाईस हजार करोड़ रुपए सकआउट होने आ रहे हैं। हमारे पास लिक्विडिटी पर्याप्त है, हम लोग झेल लेंगे?
झेल तो लेंगे क्योंकि देखिए जो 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 पहले के IPO आते थे उसमें फंड स्टकअप हो जाते थे एक हफ्ता दस दिन। यहाँ पे अभी फंड्स स्टकअप होंगे I mean maximum of two days, क्योंकि टी टी प्लस वन में अलॉटमेंट हो जाता है, टी प्लस टू में आपको फ्री फंड मिल जाते हैं। तो इसका इफेक्ट मुझे लगता नहीं सेकेंडरी मार्केट पे उतना होगा as compare to the earlier IPOs।
आ, कुछ सटल हिंट्स तो इन लोगों ने अपनी कमेंट्री में दे दिए, पर क्लैरिटी के साथ एक छोटे से ब्रेक के उस पार इन दोनों का फाइनल टेक इस मेगा IPO पे, पैसा लगाएं या नहीं। हम्म, चलिए ब्रेक के बाद आपका सब, आप सबका स्वागत है। और अब वो सबसे इंपॉर्टेंट सवाल, गुरमीत आपने तो बहुत क्लियर कट हिंट वैसे मुझे दे दी है, फिर भी क्या फाइनल कॉल है, पैसा लगाना है या नहीं?
आ, कोई कंपल्जन नहीं है, अगर लगाना है तो subscribe with long term view, not for listing gains.
ये सब्सक्राइब विद लॉन्ग टर्म मतलब तो फिर लिस्टिंग के बाद इंतजार कर लेते हैं, लेट मार्केट फोर्सेस डिसाइड।
कर सकते, बिल्कुल कर सकते हैं, कोई, कोई जल्दी नहीं है।
अमरीश सर, आप लोग क्या व्यू रख रहे हो इस IPO पे?
इनफैक्ट मेरा भी व्यू सेम है, लॉन्ग टर्म के हिसाब से सब्सक्राइब कर सकते हैं। शॉर्ट टर्म में ओला जैसा पॉपअप मिलने वाला नहीं है इस स्टॉक, इस स्टॉक में। और यदि लॉन्ग टर्म के हिसाब से लेते हैं then you should be ready to average out. Opening के बाद over the next five six months यदि नीचे आता है तो शायद एवरेज कर, कर सकते हैं। और यदि फैमिली में चार एप्लीकेशन आप नॉर्मली डालते हो IPO में, तो मैं बोलूँगा इस IPO में केवल एक ही डालिएगा, क्योंकि मोर लेस आपको सर्टेन है कि अलॉटमेंट मिलेगा। क्योंकि मेरा अनुमान है कि पॉसिबली इंस्टीट्यूशंस का फोर एक्स हो जाएगा, H N I possibly two X to two three X, और जो रिटेल का पोर्शन है I think it will just get subscribe one point two five to one point five X.
ब्यूटीफुल, ये बात सही है। हम लोग बड़े उत्साहित होके हर फैमिली अकाउंट में डालते हैं, ऐसी गलती मत करिएगा, हर जगह माल आ जाएगा, गले तक भर जाएगा मामला। दोनों के बिल्कुल व्यूज सिमिलर है। अगर listing pop, listing gain, short term के लिहाज से लगाने का मन है, ये IPO आपके लिए नहीं है। लगाना है तो लंबी अवधि के लिहाज से। गुरमीत कह रहे हैं कोई जल्दबाजी नहीं है, मार्केट फोर्सेस डिसाइड करनी चाहिए, लिस्टिंग के बाद भी लगाया जा सकता है। अमरीश सर कह रहे हैं भाई लगा भी दिया है लॉन्ग टर्म के लिहाज से, तो अगर बाजार में गिरावट, स्टॉक में गिरावट आती है तो तैयार रहिएगा एवरेज आउट करने के लिए। ये है बढ़िया सा क्लियर कट व्यू इस मेगा IPO पे। Amrish sir, Gurmeet ji, thank you so much, दो, दोनों आप जुड़े, एक साथ जुड़े और ब्यूटीफुली इस मेगा IPO के बारे में थ्रेड बेयर सारे कंसर्न्स ब्यूटीफुली डिस्कस करके समझा दिया हम लोगों को। आप सब थोड़ी और पढ़ाई करिएगा वीकेंड में। अगले हफ्ते मंगलवार को जब ये IPO खुलेगा तो I am sure आप सब भी इस शो को देखने के बाद, थोड़ी पढ़ाई करने के बाद माइंडसेट बना ले चुके होंगे करना क्या है आपको। बेस्ट विशेस, नमस्कार।